Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone Hello guys, I am back, very interesting video, guys, आज इस वीडियो में हम comparison कने वाले है Nokia 6.1 Plus के साथ Moto One Power Guys, Nokia 6.1 Plus इंडिया मार्केट में रिसेनली लांच किया है, बहुत ही बेस्ट प्राइज में इंडिया मार्केट में एक बजट स्मार्टफोन इसके नामें Moto One Power जो Nokia 6.1 Plus को काफी अच्छा कॉंपिडिटर मना जा रहे तो मैं इस वीडियो में इस Nokia 6.1 Plus और Moto One Power इंदोनों स्मार्टफोन को कमपरिशन करने वाला हूँ लुक्स वाइज, स्पेस्फिकिशन वाइज और प्राइस वाइज अन बताऊंगा कि इन दोनों स्मार्टफोन में से कॉंसा स्मार्टफोन वेस्ट फिचर्स और बेस्ट पार्परमेंस पोवाइट करेगा आगे इस वीडियो को देखते रहिए एन तक देना आपको भी आइडिया मिल जाएगा इन दोनों स्मार्टफोन में से कॉंसा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए छोऐ तो दोनों स्मार्टफोन बहुती वेश्ट लूक बहुती प्रीमियम डिसाइन आपको देंगे को मिल जाएगा तो गा shorts व Credit लेगिन बिल काुणी कापी बैल्हीटर होगा मोटो वान पावर दोनों स्मार्टपोन के डिस्प्ले के बारे में बात कि जाए तो Nokia 6.1 प्लस जिसमें आप देख पाएंगे 5.8 इंच का एक IPS LCD पैनल जिसमें Full HD प्लस रेजलोशन जो एक 90.9 एस्प्लेस होगा फुल भीव डिस्प्लेस आपको देखने को मिल जाएगा उपर आपको नौज देखने को मिल जाएगा एन गाइस मोटो वान पावर जिसमें आपको सेम देखने को मिल जाएगा नौज डिस्प्लेइ जो 6.2 इंच का IPS LCD पैनल फुल एस्ट प्रेजलोशन जो एक 90.9 एस्प्लेस को एक फुल भीव डिस्प्लेइ गाइस मोटो यहां पे पहली बार नौज डिस्प्लेइ साथ स्मार्टफोन लांच करने जाए मोटो वान पावर जो काफी प्रिमियम होगा दोनो स्मार्टफोन का चिप्सेट रैम राम के बारे में बात की जाए तो नोकिया 6.1 प्लास जिसमें आपको देहने हो मिला है कॉलकाम स्नाप्डागन 636 का चिप्सेट जो वेरियन आपको देहने हो मिलागा दोनो स्मार्टफोन का कैमेरे के बारे में बात की जाए तो नोकिया 6.1 प्लास जिसमें आप देख पाएंगे पिछे की तरफ डुल वार्टफोन कामेरा सेटप जो सेंसर आपको मिलेगा 16 मेगा विक्सल विट 5 मेगा पिक्सल एक नॉर्मल सुट के लिए और आपको मिलेगा डेफ सेंजिंग के लिए आपको सेंसर आपको 16 मेगा पिक्सल विट 5 मेगा पिक्सल नॉर्मल सुट के लिए और आपको डेफ सेंजिंग के लिए गाइस फ्रॉंट के बाड़ें बात कि जाए तो नोकिया सिक्स पेन उन प्लस जिसमें आप देख पाएंगे 16 मेगा फिक्सल का फ्रॉंट के लिए और दोने स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाएगा दोनों स्मार्टफोन का बात रेंगे बैटरी के बाड़ में तो नोकिया 6.1 प्लस जिसमें आप देख पाएंगे 3060 में के बैटरी जोब टाइप सीपोर से फास्चाजिंग कर सकते हो यहां पर मॉट्वान पावर काफी अच्छा बैटरी प्रोवाइट काईगा क्योंकि इ दोनों स्मार्टफोन प्रेशन वाइस एक दम से मार्ट थिमिलर होगा थोड़ा डिस्पेल में थोड़ा काफी आच्छा होगा मॉट्वान पावर अन्यास बैटरी काफी आच्छा बाड़ में बात की आई तो नोकिया 6.1 प्लस इंडिया मार्केट में लॉंच हुआ है जो 15,900,99 मताब 16,000 जो नोकिया 6.1 प्लस को कॉम्पीट करने के लिए स्मार्टफोन लांच करने जारे मोटो की तरफ से तो यहीति इन दोनों स्मार्टफोन का पेश्वीजन वाइस कम पर जाने आप प्लिस कॉमेंट किजिएगा कि इन दोनों स्मार्टफोन में चे कॉंसा स्म सब्सक्राइब करने के बाद बिलेंगें फ्रिस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई वीडियो लाओंगा आप लोगों तो नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा तो थैंक्यू गाइस जै हिंद बंदमत्रम